Hello friends, welcome to TechersEmpire. आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं डिस्कस करूंगा हेमवती नंदन बहुगुणा यूनिवर्सिटी के सिलेबस को, जो कि कुमाऊं ये जो कि हेमवती नंदन बहुगुणा यूनिवर्सिटी में अभी करंट में लगता है। ये वहाँ के बीए का सिलेबस है। यहाँ के राइटर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं Lt के एग्जाम के लिए और साथ ही साथ LECTURER के एग्जाम के लिए भी। तो चलिए मैं शुरुआत करता हूँ आज के इस सिलेबस की। बस मैं आपको इसमें राइटर्स के नेम और उनके वर्क बताऊँगा। पहला वर्क आपका डेलीवरेंस, जो कि किसने लिखा है, प्रेमचंदा ने लिखा है। दूसरा वर्क जो है वो है आपका कौन सा, कालू। कालू जो वर्क है वो किसने लिखा है, इस्मत चुगताई ने लिखा है। कालू वर्क ये आपका इस्मत चुगताई ने लिखा है। इस्मत चुगताई जो कि एक मुस्लिम राइटर हैं। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, सर्च करके आप मुझे बताएंगे कि इस्मत चुगताई इंडियन राइटर हैं या पाकिस्तानी राइटर हैं। अगर मैं बात करता हूँ तीसरे चैप्टर यानी a prayer for my daughter की, तो ये आपका डब्ल्यू बी ईट्स ने लिखा है। A prayer for my daughter W B Yeats ने लिखा है। A letter to my daughter किसने लिखा है, ये आपका जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है वर्क। और a prayer for my daughter किसने लिखा है, डब्ल्यू बी ईट्स ने लिखा है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे इसका जॉनर बताइए कि ये प्रोज वर्क है या ये पोइट्री वर्क है, ये आपने मुझे बताना है। ऑप्शन नंबर डी की अगर मैं और बढ़ूँ तो यहाँ पे मैरिज are made, ये किसका है, यूनिस डिसूजा का वर्क है। मैरिज are made किसका वर्क है, यूनिस डिसूजा का वर्क है। जंप, ये किसका वर्क है, नादिन गॉर्डिमर का वर्क है। जंप किसका वर्क है, नादिन गॉर्डिमर का वर्क है। आपसे एक रिक्वेस्ट है, कुछ लोग कह रहे हैं कि आप जो क्वेश्चन पूछते हैं आप बताइए। देखिए कुछ तो आपको भी सर्च करना ही पड़ेगा, हर चीज़ आपको नहीं मिल सकती एक चैनल के माध्यम से, या तो आप लोग का उतना ही अच्छा रिस्पॉन्स होता। एक लाइक करने में और कमेंट करने में आप देख रहे हैं इतने टाइम बाद आज वीडियो आ रही है, तो इसका रीज़न यही है क्योंकि यहाँ पे कोई ऐसा तो है नहीं कि कोई इकोनॉमिक यहाँ से प्रॉफिट हो रहा हो। तो बस आप लोग की इन्फॉर्मेशन के लिए और आप लोग इसको लाइक ज़रूर करें और शेयर आप करें, क्योंकि यही एक चीज़ है जो आपके द्वारा हमको मिल सकती है। बाकी यूट्यूब से कुछ नहीं मिलता। अगर आप चाहें तो खुद भी आप वीडियो बना के देख सकते हैं। तो चलिए अब मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट ऑप्शन की ओर। नेक्स्ट ऑप्शन जो आपके सामने है ये है ऑन his blindness. ये आपका जॉन मिल्टन ने लिखी थी। जॉन मिल्टन जो कि जैकोबियन एज से बिलोंग करते हैं। जैकोबियन एज मैंने आपको बताया था, जैकोबियन एज का जो टाइम पीरियड है वो कब से कब तक है, एलिजाबेथन एज के बाद ये एज आती है। यानी आप ये कह सकते हैं कि 1558 से लेकर के 1603 जो कि एलिजाबेथन एज का है, लेकिन जो आपका 1603 से लेकर के 1625 वाला टाइम पीरियड आता है वो जैकोबियन एज होता है और उससे आपके जॉन मिल्टन बिलोंग करते हैं। और जॉन मिल्टन जैकोबियन एज के साथ साथ ही ये तीन एजेस को इन्होंने कवर किया था और ये कॉमनवेल्थ पीरियड के लास्ट राइटर कहे जाते हैं। किसकी बात हो रही है, जॉन मिल्टन की बात हो रही है, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं किसकी नेक्स्ट यानी elegy written in a country churchyard की, तो elegy written in a country churchyard ये किसने लिखी थी, थॉमस ग्रे ने लिखी थी। थॉमस ग्रे जो कि विक्टोरियन एज के राइटर हैं, elegy written in a country churchyard इन्होंने लिखी थी थॉमस ग्रे ने। और थॉमस ग्रे का जो पहला वर्क है वो कौन सा है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि थॉमस ग्रे का पहला वर्क कौन सा है। ये मैंने अपनी पिछली वीडियोज़ में आप लोगों को ज़रूर बताया है। और थॉमस ग्रे का पहला वर्क आप कमेंट में मुझे इंतजार रहेगा। Elegy written in a country churchyard जो कि थॉमस ग्रे ने लिखा है, क्या ये एक एलिजी है या ये एक बैलेड है?
ये भी आपने सर्च करना है। विलियम वर्ड्सवर्थ जो कि आपने नाम सुना ही होगा, कौन से? The solitary wrapper वाले। आपको बताइए विलियम वर्ड्सवर्थ जो कि आपके लेक पोएट्स में भी गिने जाते हैं। विलियम वर्ड्सवर्थ के अलावा कॉलरिज और साउदे, ये दो भी आपके लेक पोएट्स में आते हैं। और विलियम वर्ड्सवर्थ कौन सी एज के हैं? रोमांटिक एज के हैं। बढ़ता हूँ मैं ऑप्शन नंबर डी यानी ऑड टू नाइटिंगेल की ओर। ऑड टू नाइटिंगेल जो कि किसने लिखी थी? जॉन कीट्स ने लिखी थी। अच्छा ये बताइए कि जॉन कीट्स की डेथ कौन सी एज में हुई थी? या पच्चीस साल में हुई थी या छब्बीस साल में हुई थी? ये आप मुझे बताएंगे। जॉन कीट्स जिन्होंने की ऑड टू नाइटिंगेल लिखा, इसी के साथ साथ जॉन कीट्स के बहुत सारे फेमस वर्क हैं, आप मेरी पिछली वीडियोस देख सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका प्रॉस्पाइस जो कि रॉबर्ट ब्राउनिंग ने लिखा। रॉबर्ट ब्राउनिंग जिनको हम लोग फादर ऑफ ड्रामेटिक मोनोलॉग कहते हैं, कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? विक्टोरियन एज से बिलोंग करते हैं। और जॉन कीट्स कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? आपका रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं। जॉन कीट्स रोमांटिक एज में सबसे बाद में पैदा हुए, लेकिन ये सबसे पहले मरे थे कौन? जॉन कीट्स। और इनकी बीमारी किसकी, किस बीमारी के द्वारा हुई थी, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। यही बेसिक क्वेश्चंस आपके बनेंगे कि इनकी बीमारी किसके द्वारा हुई थी। और बढ़ता हूँ मैं नेक्स्ट पेपर की ओर जो आपका दिया है यहाँ पे। आ, पेपर दिया है आपको विलियम शेक्सपियर का the merchant of Venice यहाँ पे लगा है। The merchant of Venice William Shakespeare का the merchant of Venice यहाँ पे लगा है। ये ट्रेजी कॉमेडी है या कॉमेडी है, आप मुझे बताएंगे कि the merchant of Venice ये ट्रेजी कॉमेडी है या कॉमेडी है, ठीक है। इसके साथ साथ चार्ल्स डिकेंस ने एक वर्क लिखा था ओलिवर ओलिवर ट्विस्ट, ये भी लगता है चार्ल्स डिकेंस का वर्क ओलिवर ट्विस्ट भी यहाँ लगा है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ अब अदर राइटर्स की, तो यहाँ पे तोबा तक सिंह जो, जो कि सद्दत हुसैन मंटो ने लिखा है, तोबा तक सिंह जो कि शॉर्ट स्टोरी है, और ये किसने लिखी है? सदांत हसन मंटो ने लिखी है तोबा तक सिंह। और जो दूसरी है इसमें silence the court in the session by Vijay Tendulkar. Silence the court in the session ये किसका वर्क है? विजय तेंदुलकर, विजय तेंदुलकर का वर्क है। और तोबा तक सिंह ये किसका वर्क है? सद्दत हसन मंटो का वर्क है। अब मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट वर्क की ओर। ये आपको दिया है इसमें विंग्स ऑफ फायर। आपको पता है विंग्स ऑफ फायर ये तो बहुत ही फेमस बुक है, किसकी है? ए पी जे अब्दुल कलाम की है। ये ऑटोबायोग्राफी है या बायोग्राफी है, ये आप मुझे बताएंगे। विंग्स ऑफ फायर ऑटोबायोग्राफी है या बायोग्राफी है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। नेक्स्ट आता है आपका the origin of science by William Durant. The origin of science ये किसने लिखी थी? Will Durant ने लिखी थी द ओरिजिन ऑफ साइंस। तीसरा जो है आपका film appreciation any six films. और नेक्स्ट अगर मैं बात करूं नीचे को अगर हम जाएं सिलेबस में तो the folk tales of Uttarakhand, ये आपका एक बेसिक सा क्वेश्चन बन सकता है कि the folk tales of Uttarakhand, क्योंकि आपको पता है उत्तराखंड का एग्जाम्पल है, तो the folk tales of Uttarakhand. वैसे ये बुक लिखी किसने है? ये लिखी है गोविंद चातक ने, लेकिन इसका ट्रांसलेट किसने किया है? अरुण पंत ने किया है। ट्रांसलेट इसको किसने किया है? अरुण पंत ने किया है। ये अभी प्रोफेसर हैं शायद गढ़वाल यूनिवर्सिटी में ही, और एक रिसर्च स्कॉलर थे, तब इन्होंने इस बुक का ट्रांसलेशन किया था the the folk tales of Uttarakhand. वास्तव में बुक है किसकी? गोविंद चातक की है, ठीक है।
मैं बात करूँ अगर second book the shadow of Kamakhya, the shadow of Kamakhya ये बुक किसने लिखी? इंदिरा गोस्वामी ने लिखी थी। द शैडो ऑफ कामाख्या ये बुक किसने लिखी? इंदिरा गोस्वामी ने लिखी। और इसके साथ साथ gender and the human rights mother of 1084 by Mahasweta Devi, ठीक है, महाश्वेता देवी ने ये बुक लिखी है। कौन सी? The gender and human rights mother of 1084। तो ये था आपका गढ़वाल यूनिवर्सिटी का syllabus, और जिससे आपके बेसिक राइटर्स पे क्वेश्चन बन सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। और मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है जितना टाइम मुझे होता है, और जो चीज़ आपसे सर्च करने के लिए की है आप उसको प्लीज़ सर्च करें, क्योंकि हर चीज़ आपको यहाँ पे नहीं बताई जा सकती, या तो आपका वीडियो में रिस्पॉन्स उतना अच्छा हो, हर चीज़ तो कोई ना कोई तो आदमी हर कोई अपना प्रॉफिट देखता है। तो चलिए कम से कम मेरा टाइम ज़रूर बचेगा अगर आप मुझे सर्च करके इन चीज़ों को बताएंगे कि जैसे आपकी इसमें चुगताई हैं, ये कहाँ के राइटर हैं जिन्होंने कालू लिखी, इसी के साथ साथ जो है आपके प्रेमचंद्रा हैं, इन्होंने जो ये डेलीवरेंस लिखा है ये है क्या वास्तव में, क्या ये एक शॉर्ट स्टोरी है या एक ऐसे है, ये आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। अब मैं आपको कुछ साइकोलॉजी के QUESTIONS कराता हूँ। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला क्वेश्चन है कि अध्यापक दृश्य साधनों का प्रयोग अध्यापन व निम्न अध्यापन में निम्नलिखित बनाने के लिए करता है। इसका ऑप्शन आपको दिए गए हैं, अध्यापन को सरल बनाने के लिए करता है, समय बचाने के लिए करता है, अधिक ज्ञान के लिए करता है या रुचिकर बनाने के लिए करता है। तो जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी अध्यापक जो दृश्य साधनों का प्रयोग करता है वो अध्यापन को रुचिकर बनाने के लिए करता है। ठीक है, दृश्य साधनों को हम लोग विजुअल एड से कहते हैं, और दृश्य और श्रव्य साधन ये किसका प्रकार है? सहायक सामग्री के प्रकार हैं। और सरल बनाने के लिए हम लोग कभी भी दृश्य साधनों का या टीचिंग एड्स का यूज़ हम सरल बनाने के लिए नहीं करते। सरल बनाने के हम, हम लोग हमेशा मेथड्स का यूज़ करते हैं। अध्यापक को अगर अध्यापन सरल बनाना हो, क्योंकि जो यहाँ पे वर्ड यूज़ हुआ है लर्निंग, अगर उसने उसको सिंपल बनाना हो तो वो मेथड्स को, मेथड्स में चेंज लाएगा। टीचिंग एड्स के द्वारा कभी भी टीचिंग ईजी नहीं होती है, बस टीचिंग इंटरेस्टिंग होती है टीचिंग एड्स के द्वारा। अब यहाँ से क्वेश्चन किस प्रकार से बन सकते हैं, मैंने आपको बताया कि दृश्य साधनों एक वर्ड यहाँ पे यूज़ हुआ है, तो दृश्य साधनों का मतलब होता है विजुअल एड्स। आपका क्वेश्चन बेसिक सा इस प्रकार बनेगा कि दृश्य एवं श्रव्य साधन प्रकार हैं, किसका? शैक्षिक, शैक्षिक सहायक सामग्री का प्रकार है, ये आप ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे अगर मैं अदर ऑप्शन को डिस्क्राइब करूँ तो समय बचाने के लिए तो इसका मतलब नहीं होता, समय बचाने के लिए वो किसी भी प्रकार के दृश्य साधनों का प्रयोग नहीं करता, बाकायदा समय इसमें ज़्यादा लगता है। अधिक ज्ञान के लिए अध्यापक हमेशा कभी भी अधिक ज्ञान के लिए सहायक सामग्रियों का प्रयोग नहीं करेगा, वो एक ऑथेंटिक बुक्स का प्रयोग करेगा अधिक ज्ञान के लिए। बढ़ता हूँ अब मैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, अध्यापक की असफलता का सबसे बड़ा कारण है अंतर्वैयक्तिक संबंध, वाक दक्षता, विषय के ऊपर पर्याप्त नियंत्रण न होना या उपयुक्त में से कोई नहीं। इंग्लिश की ओर अगर हम जाएँ तो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, वो पूछ रहा है कॉज ऑफ फेलियर, तो कॉज ऑफ फेलियर कभी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप नहीं हो सकते हैं, ये तो कॉज ऑफ सक्सेस होते हैं, चाहे वो आपकी फैमिली में हो या चाहे वो आपके विद्यालय में हो। अगर आपकी फैमिली के बीच में इंटरपर्सनल रिलेशनशिप अच्छे हैं तो आपकी फैमिली अच्छी प्रोग्रेस करती है, ऐसी विद्यालय में भी होता है, ऐसी हर समाज के क्षेत्र में होता है। तो ये तो इसका आंसर नहीं होगा। वर्बल एबिलिटी की अगर मैं बात करूँ तो कॉज ऑफ फेलियर में वर्बल एबिलिटी से अध्यापक की असफलता नहीं होगी। वर्बल एबिलिटी से बच्चा बोर ज़रूर हो सकता है, लेकिन वो अध्यापक की असफलता नहीं कही जाएगी, क्योंकि बहुत सारे और भी रीज़न होते हैं जिससे एक अध्यापक सफल हो सकता है। इसलिए ये आपका उतना सही आंसर नहीं है। तीसरा ऑप्शन में अगर मैं जाऊँ कि विषय के ऊपर पर्याप्त नियंत्रण ना होना, हाँ ये ज़रूर हो सकता है कि अगर अध्यापक का उसके विषय के ऊपर पर्याप्त नियंत्रण नहीं है, उसको प्रॉपर नॉलेज अगर अपने सब्जेक्ट का नहीं है तो वो असफल हो जाएगा, क्योंकि बच्चों का रिजल्ट उससे गलत आएगा और बच्चों की दिन प्रतिदिन जो होगी संख्या विद्यालय में घटनी शुरू हो जाएगी। इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, और मैंने इसके आंसर देखे नहीं है कहीं, अगर आपको ऑथेंटिक आंसर मिलते हैं तो आप बता सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपके साथ क्वेश्चन नंबर थर्ड, अध्यापन में सब सबने आवश्यक कारक कौन सा है? अध्यापन में सबसे अनावश्यक कारक कौन सा है? ये अनावश्यक वर्ड आप जरूर देखिएगा, वो कह रहा है कि which is the least important, यानी सबसे कम इंपॉर्टेंट कारक कौन सा है। छात्रों को दंड देना, कक्षा में अनुशासन रखना, ये भी एक आवश्यक कारक है क्योंकि बिना अनुशासन के पढ़ाई नहीं हो सकती है। प्रभावशाली ढंग से व्याख्यान देना, हमारा जो टीचिंग होती है वो इफेक्टिव जरूर होनी चाहिए, तभी बालक कुछ ना कुछ सीखेगा। तो ये कह रहा है कि अनावश्यक कारक कौन सा है, तो छात्र को दंड देना ये एक अनावश्यक कारक है, क्योंकि एनसीएफ भी अब दंड देने को मना करता है और आरटी भी अब दंड देने से मना करता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ई। नेक्स्ट अगर मैं बढ़ूँ क्वेश्चन नंबर फोर की ओर, किसी पाठ के शिक्षण में मॉडल के उपयोग के समय शिक्षक को करना चाहिए, उसे लेक्चर के दौरान लगातार दिखलाना चाहिए, मॉडल के सामने खड़ा होना चाहिए, आवश्यकता होने पर दिखाना चाहिए, या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है for showing the model in the teaching of a topic teacher should, यानी टीचर को क्या करना चाहिए। अगर वो उसे लेक्चर के दौरान लगातार दिखाता है मॉडल को, तो फिर वो कंटेंट पे ध्यान नहीं दे पाएगा। मॉडल के सामने खड़ा होना चाहिए तो फिर भैया मॉडल कैसे दिखेगा, आवश्यकता होने पर दिखाना चाहिए। ये बहुत सही बात है कि हाँ, जब टीचिंग जब टीचर को ज़रूरत पड़ती है, जब आपके पार्ट में वो वाला कंटेंट आता है जिसमें आपको मॉडल दिखाना है, तभी आप मॉडल को दिखाएंगे। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। ये पुराना पेपर है तो ये इसमें जीएस भी पूछी गई थी। तो चलिए आज के लिए फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लाइक करेंगे तो और भी वीडियोस पेपर तक आपको बहुत सारी साइकोलॉजी की मिल सकती हैं। और तो चलिए थैंक यू, और शेयर आप ज़रूर करें, कमेंट में उन क्वेश्चंस के जवाब आप ज़रूर दें जो मैंने सिलेबस में आपसे डिस्कस करे हैं। Thank you.